Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 4th of October 2023. तो गाइस आज है तारीख 4 October 2023 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के important news and editorial discussion को। लेकिन लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पे लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पे बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है कायमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2021 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, who among the following is associated with the songs from prison. दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन में आपको चार अलग अलग पर्सनैलिटीज़ के नाम दिए गए हैं। आपसे पूछा जाता है कि इन चारों में से वह कौन से व्यक्ति हैं जो कि सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन नाम की जो बुक है, जो कि बेसिकली एक एंशिएंट इंडियन रिलीजियस लिरिक्स का ट्रांसलेशन है इंग्लिश में, तो इस पर्टिकुलर सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन से कौन से पर्सनैलिटी एसोसिएटेड हैं ये आपने बताना है। Option number A Bal Gangadhar Tilak, option number B Jawaharlal Nehru, option number C Mohandas Karamchand Gandhi या option number D Sarojini Naidu. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो ले चलो शुभारंभ करते हैं और सबसे पहले चलेंगे हम लोग अपने थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों शायद से आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ लिया होगा, अभी बहुत सारे जो न्यूज़ आर्टिकल्स हैं वो पब्लिश हो रहे थे, पिछले कुछ महीनों से लगातार चर्चा हो रही थी। जो हमारे ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स होते हैं, जिसको हम लोग ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म के नाम से जानते हैं, जिसमें हमारा नेटफ्लिक्स, डिज्नी, ये सारे प्लेटफॉर्म्स आ जाते हैं। अभी इसके बारे में डिटेल से भी बताऊंगा। तो ओ टी टी प्लेटफॉर्म के लिए गवर्नमेंट की साइड से जो टोबैको रूल्स होते हैं, तंबाकू के अगेंस्ट में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो यहाँ पर जारी किए गए हैं। तो अभी यहाँ पर क्या है, इन ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को वो रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ेंगे। लेकिन दूसरी तरफ बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स ये निकल कर आ रहे हैं कि जैसे हमारा नेटफ्लिक्स हो गया या बाकी डिज्नी प्राइम हो गया, ये जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं ये कहीं ना कहीं इन नियमों के अगेंस्ट में खड़े हैं। वो यहाँ पर इन नियमों को चैलेंज करने की कोशिश कर रहे हैं और उनका कहना है कि देखो ये जो सरकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस लगाए जा रहे हैं ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पर, ये सही नहीं है। इससे यहाँ पर ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को एक नुकसान हो सकता है। वो नुकसान किस पर्सपेक्टिव से होगा वो भी मैं आगे आपको समझाऊंगा।
तो पहले तो मैं आपको कुछ न्यूज़ आर्टिकल्स दिखा देता हूँ, जैसे आप यहाँ पर देख पाओगे The Hindu ने ही यहाँ पर इसको पब्लिश किया है, OTT platforms mandated to show anti tobacco warnings. अब ओटीटी प्लेटफॉर्म से बोल दिया गया है कि जो तंबाकू के अगेंस्ट में जैसे आप मूवीज़ वगैरह देखने जाते हो, ठीक है, या देखते भी होंगे, तो उसमें स्टार्टिंग में आप एक ऐड देखते होंगे कि हाँ तंबाकू से कैंसर होता है। ऐसे यहाँ पर बीच बीच में जब भी सीन्स आते हैं तंबाकू या अल्कोहल वाले, तो वहाँ पर भी साइड में लिखा हुआ आता है या उसको ब्लर कर दिया जाता है। आपने देखा होगा एग्जैक्टली ऐसा किया जाता है। तो वही सिमिलर चीज़ें ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के लिए भी लागू करने के लिए यहाँ पर जारी की जा रही हैं, क्योंकि अभी तक दुनिया भर में ऐसा काफ़ी कुछ हो चुका है, लेकिन वो सिंपली मूवीज़ के लिए और टेलीविज़न के लिए इंप्लीमेंटेड है। लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के लिए अभी तक कोई भी इस प्रकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस पूरे वर्ल्ड में नहीं है। तो इंडिया पहला देश बन रहा है जो कि ओटीटी प्लेटफॉर्म से बोल भी रहा है कि आप भी, आप लोग भी क्या करोगे, अपने कंटेंट में एंटी टोबैको वार्निंग्स को दिखाना शुरू करोगे। और यही सिमिलर आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस ने भी यहाँ पर पब्लिश किया है, वहीं का ये इमेज मैंने यूज़ किया हुआ है। तो ये बेसिकली आपको पूरा का पूरा जो न्यूज़ है वो यहाँ पे समझ में आया। अब इस न्यूज़ से कई सारे एग्जामिनेशन के अंदर क्वेश्चन भी बन सकते हैं अलग अलग तरीके से। आपको पता होना चाहिए कि इंडिया में आखिरकार जो ये टोबैको है इसको लेकर क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, हमारे पास में कौन कौन से गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं जिसके माध्यम से टोबैको के कंजम्पशन को रोकने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि इंडिया में कहीं ना कहीं जो कैंसर के केसेस हैं, आज एक आर्टिकल कैंसर के ऊपर भी है, वहाँ पर जब डिस्कशन होगा तो आपको मैं बताऊँगा भी। तो कैंसर के जो केसेस तेज़ी से इंक्रीज़ हो रहे हैं ना, उसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी है, जो टोबैको है, अल्कोहल है, इनका जो कंजम्पशन है उसकी वजह से। तो वो भी हम लोग आज डिस्कस करेंगे, वो एक अलग आर्टिकल आया हुआ है, ठीक है। लेकिन अभी कुछ बेसिक डिटेल्स हैं, जैसे कि यहाँ पर इस आर्टिकल के बारे में आपने कुछ लिखना है, कुछ नोट डाउन करना है, क्वेश्चन अगर यहाँ जहाँ से बन सकता है वो सारा बैकग्राउंड डेटा आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया गया है। ये न्यूज़ में क्यों है वो मैंने आपको समझा दिया। ओटीटी प्लेटफॉर्म्स कौन से होते हैं जिसको हम लोग ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म के नाम से जानते हैं, दोस्तों पता होगा आपको। यहाँ पे कई सारी वेब सीरीज़ और बाकी सारी यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो आने लगी हैं। और खासकर अगर हम इंडिया के अंदर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को देखें तो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स की जो ग्रोथ है वो बहुत ही ज़्यादा देखने को मिली है पिछले कुछ समय में। अगर आप आज के समय पर प्लेटफॉर्म्स देखोगे कौन से अवेलेबल हैं तो नेटफ्लिक्स है, अमेजन प्राइम है, डिज्नी प्लस है, डिज्नी प्लस हॉटस्टार, जी फाइव, ये सारे के सारे हमारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि आपके पास में स्मार्टफोन है तो आप एक सस्ते इंटरनेट में और प्लस यहाँ का जो ये ओटीटी प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन है उस सब्सक्रिप्शन के बेसिस पर ढेर सारी जो मूवीज़ हैं, ढेर सारी जो वेब सीरीज़ हैं उनका एक्सेस कर सकते हो, वो सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हो। और दूसरी चीज़ यहाँ पे बोला यही जा रहा है कि इंडिया के अंदर जो ओटीटी का मार्केट है वो इतनी तेज़ी से ग्रो हुआ है कि एक एक्सपेक्टेशन, एक अंदाज़ा है कि साल 2030 तक ये मार्केट लगभग 12.5 बिलियन यूएस डॉलर्स तक पहुंच जाएगा। ये अपने आप में बहुत ही बड़ा अमाउंट आपको देखने को मिलता है।
अब इंडिया ने यहाँ पर टोबैको को कंट्रोल करने की कई सारी कोशिशें की हैं, जैसे कुछ कोशिशें यहाँ पर मेंशन भी की हैं। इंडिया दुनिया भर में कुछ जो ऐसी कंट्रीज़ हैं जो कि कहीं ना कहीं अपने यहाँ पर तंबाकू के खिलाफ काफ़ी सारे ऐड चलाती हैं, तो उन टॉप टेन कंट्रीज़ में से इंडिया भी एक देश आता है। इंडिया में भी यहाँ पर बहुत सारे आपको वार्निंग लेबल्स देखने को मिल जाएंगे। वो बात अलग है, यहाँ पर लोग मानते नहीं हैं क्योंकि सिगरेट के पैकेट के ऊपर भी आपको वार्निंग लेबल्स देखने को मिलेंगे कि आखिरकार ये जो सिगरेट है इससे कैंसर हो सकता है, लेकिन यहाँ पर लोग इसका कंजम्पशन फिर भी कर रहे हैं। तो भारत ने ऐड के मामले में बहुत ही ज़्यादा बड़े लेवल पर जो एक अचीवमेंट है वो हासिल किया है। बोला यहाँ पर जा रहा है कि 85% जो सिगरेट के पैकेट्स आपको देखने को मिलेंगे उनमें हेल्थ वार्निंग्स नज़र आती हैं, फ्रंट पर भी और बैक पर भी। तो इंडिया इस प्रकार सा एडवर्टीज़मेंट करने वाली जो कंट्रीज़ हैं, इन कंट्रीज़ में से दुनिया की जो टॉप टेन कंट्रीज़ हैं उसमें अपनी पोजीशन को गेन करता है। ठीक है, उसके साथ साथ जो ये सिगरेट के पैकेट्स हमारे देश में, उनमें टोल फ्री नंबर और क्विट लाइन नंबर भी दिया गया है, जो कि यहाँ पर एक इंसान की मदद कर सकता है उसके इस एडिक्शंस को छुड़वाने में। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि भारत ने आखिरकार कौन-कौन से स्टेप्स उठाए हैं इस प्रकार से टोबैको को कंट्रोल करने के लिए। तो पहला, अभी जो लेटेस्ट कदम उठाया जा रहा है वो यह है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर भी वार्निंग जारी करने की बात की जा रही है। ये अपने आप में एक सबसे बड़ा स्टेप है क्योंकि दुनिया भर में जितने भी देश आपको देखने को मिल जाते हैं उन्होंने कहीं ना कहीं फोकस किया होगा कि अपना जो टेलीविज़न का कंटेंट है वहाँ पर वो टोबैको के अगेंस्ट में एक एडवर्टीज़मेंट करेंगे, वो सब में चल रहा है। लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को लेकर किसी ने भी ऐसा सोचा नहीं था। तो अभी तक का ये अपने आप में एक बहुत बड़ा स्टेप है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट पर भी यहाँ पर फोकस किया जा रहा है कि अगर कोई भी टोबैको प्रोडक्ट्स यूज़ होता है उस पर्टिकुलर वेब सीरीज़ में या जो भी कंटेंट दिखा रहे हैं उसमें, तो उस सीन के दौरान तो वहाँ पे टैग लगेगा ही लगेगा। उसके साथ साथ उस वेब सीरीज़ का या जो भी कंटेंट है उसके स्टार्टिंग में, उसके बिगिनिंग में और साथ ही साथ में उसके मिडिल में, स्टार्टिंग में और बीच में, दोनों जगह पर आपको 30 सेकंड का एक ऐड देना पड़ेगा जो कि कहीं ना कहीं टोबैको के अगेंस्ट में होगा। ठीक है, तो हमारा देश पहला बन चुका है जो कि इस प्रकार का कदम उठा रहा है, ओटीटी प्लेटफॉर्म से एंटी टोबैको एडवर्टीजमेंट करने के लिए मेंशन कर रहा है। दूसरा जो स्टेप उठाया गया कंट्री के अंदर में वो है कोटपा एक्ट 2003 का ये कानून है जिसकी फुल फॉर्म है cigarette and other tobacco products act. ये जो पर्टिकुलर एक्ट है क्या करता है, इसका मेन काम है कि जितने भी सिगरेट्स हैं या सिगरेट जैसे दूसरे तंबाकू वाले प्रोडक्ट्स, क्योंकि अगर आप देखोगे तो सिगरेट में भी यहाँ पर तंबाकू का यूज़ होता है। अब सिगरेट हो या बाकी सारे दूसरे तंबाकू वाले प्रोडक्ट्स हों, उनका एडवर्टीजमेंट, प्रमोशन, स्पॉन्सरशिप, ठीक है, उनकी मैन्युफैक्चरिंग, बाकी सारी चीज़ों चीज़ें काम है उसको रेगुलेट करने का ये काम करता है कोटपा एक्ट। स्पेशली यहाँ पे अगर मैन्युफैक्चरिंग को छोड़ें तो इसका एडवर्टीजमेंट, प्रमोशन, स्पॉन्सरशिप को रोकने का काम करता है, जिससे इसका जो प्रमोशन है उसको कंट्रोल किया जा सके। प्लस जितने भी तंबाकू वाले प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर जो हेल्थ वार्निंग्स वगैरह हैं, जो ग्राफिक्स दिए जा रहे हैं आज के समय पर, ठीक है, वो भी यहाँ पर कोटपा एक्ट के तहत दिए जाते हैं।
क्लियर हो गया। फिर उसके बाद में तीसरा जो लॉ है वो है टोबैको एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन। जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एडवर्टीजमेंट हो रहा है टोबैको प्रोडक्ट्स का, ठीक है, जो टोबैको स्पॉन्सरशिप चल रही है यहाँ पर, जो इवेंट्स चल रहे हैं, इनको भी कंट्रोल किया जाता है इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत। क्योंकि दोस्तों पता है एग्जैक्टली हो क्या रहा है, आजकल आप देखते भी होंगे कि बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं, ठीक है, जो कहीं ना कहीं तंबाकू के लिए जानी जाती हैं या उनका कोई ऐसा प्रोडक्ट आ रहा है जो कि टोबैको वाला है, लेकिन वो अपना एडवर्टीज़मेंट किसी और नाम से दिखा रही हैं। अब वो किसी और नाम से एडवर्टीज़मेंट दिखा के, लेकिन सब जानते हैं कि वो कंपनी एग्जैक्टली बेचती क्या है। तो इस प्रकार के एडवर्टीजमेंट्स को भी यहाँ पर रेगुलेट किया जा रहा है ताकि तंबाकू के कंजम्पशन को कम से कम किया जा सके। फिर गवर्नमेंट की साइड से एक और स्टेप उठाया गया, टोबैको के ऊपर टैक्सेशन को इंक्रीज़ कर देना। इंडियन गवर्नमेंट ने पिछले कुछ समय पर जो टैक्सेस हैं वो तेज़ी से इंक्रीज़ करे हैं तंबाकू वाले प्रोडक्ट्स के ऊपर, क्योंकि अगर टैक्स इंक्रीज़ कर दिया जाएगा, सरकार ज़्यादा टैक्स वसूलेगी, तो इससे क्या होगा, वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट मार्केट के अंदर थोड़ा महंगा हो जाएगा और महंगा होने के बाद में एक पर्टिकुलर पर्सन उसको अफोर्ड नहीं कर पाएगा। अब अफोर्ड नहीं कर पाएगा तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे जो कंजम्पशन है वो भी यहाँ पर कंट्रोल होता हुआ नजर आएगा। खैर स्टेप्स तो कई सारे उठाए हैं, लेकिन वो कंजम्पशन जिस तरीके से कम होना चाहिए था वैसा कोई सिनेरियो हमको नज़र आया नहीं है। फिर उसके बाद एक और पर्टिकुलर स्टेप है वो है N T C P, that is national tobacco control programme. Bharat ने यहाँ पर इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को पूरी तरह से तैयार किया ताकि हम तंबाकू को कंट्रोल करने वाली जितनी रणनीतियाँ हैं उसको हम अपने पूरे देश के स्तर पर, राज्यों के स्तर पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर यहाँ पे पूरी तरह से फैला सकें। इस प्रोग्राम का मेन मकसद है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस फैलाई जा सके, जागरूकता फैलाई जा सके कि आखिरकार क्या पर्टिकुलर मुद्दा हो सकता है इस टोबैको का कंजम्पशन की वजह से। तो ओवरऑल न्यूज़ क्या था दोस्तों, आपको ये समझ में आ गया, क्योंकि हमारी जो हेल्थ मिनिस्ट्री है ना, इन्होंने ये जो पूरी नई गाइडलाइंस हैं ये 31 मई 2023 में इन्होंने जारी की थी और अभी ये जो नियम है सारे के सारे वो 1 सितंबर से लागू होना शुरू हो गए। अब 1 सितंबर से लागू तो हो रहे थे तो न्यूज़ तब भी पुरानी है। न्यूज़ ये आज हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, आज इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं उन्होंने अपनी साइड से चैलेंज कर दिया इन रूल्स को, वो यहाँ पर सरकार के इन रूल्स के खिलाफ हैं। उनका कहना यह है कि देखो ये हम रूल्स जो हैं हमारे लिए सही नहीं है, जो टेलीविज़न पर कंटेंट आ रहा है, थिएटर के अंदर कंटेंट चल रहा है वहाँ के लिए सही है, लेकिन ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स के लिए यहाँ पर इस प्रकार का एडवर्टीजमेंट करना बिल्कुल सही नहीं बैठेगा। एग्जैक्टली यहाँ पर ये ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स का कहना है। अब ऐसा कहोगे क्यों, क्यों यहाँ पे O T T platforms push back कर रहे हैं, उनके पीछे का रीज़न क्या है? सबसे पहला रीज़न दोस्तों यहाँ पर इन्होंने दिया है कि जो भी यहाँ पे अगर एडवर्टीज़मेंट चलाया जाएगा तो भाई ओ टी टी प्लेटफॉर्म तो बहुत सारा कंटेंट पड़ा है, मिलियंस ऑफ आवर्स का कंटेंट पड़ा हुआ है, पुराना कंटेंट पड़ा हुआ है, है ना, कितना सारा कंटेंट पड़ा हुआ है पुराना भी, सबको एडिट करना पड़ेगा, एडिट कर करके उसमें वो जो इन्फॉर्मेशन है वो डालनी पड़ेगी। तो कहीं ना कहीं इससे एक्सपीरियंस के साथ साथ बहुत सारी जो चीज़ें हैं उसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि सारे कंटेंट पर ऑब्वियस सी बात है लागू होगा तो जो पुराना कंटेंट है उसमें भी उसमें इंक्लूड करना पड़ेगा, ये एक बहुत बड़ा इशू हो जाएगा।
दूसरा यहाँ पे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स का कहना है कि देखो ये जो चीज़ें हैं वो टीवी स्क्रीन तक सही है, लार्ज सिनेमा में सही है, लेकिन यहाँ पर अभी छः इंच के स्मार्टफोन के अंदर यहाँ पर ये ओटीटी का कंटेंट कंज्यूम किया जाता है और बार बार यहाँ पर ये एडवर्टीज़मेंट दिखाएंगे, स्टार्टिंग में भी, बीच में भी, फिर यहाँ पर बीच में कोई सीन आएगा तो वहाँ पर भी। तो इससे कहीं ना कहीं एक व्यूअर का जो एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस कहीं ना कहीं बुरी तरह से हैम्पर होगा, ये भी यहाँ पर इनकी साइड से मेंशन किया जा रहा है, ठीक है। तो दूसरी तरफ यहाँ पर वो जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर प्राइवेटली लोगों के थ्रू वहाँ पे वो कंटेंट कंज्यूम किया जा रहा है, ठीक है। बहुत सारे एड्स चलेंगे, रिपीटेडली एड्स चलेंगे, तो इससे अगेन कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रॉब्लम्स आएंगे। क्योंकि एक चीज़ इनकी साइड से ये भी बोली गई कि टेलीविज़न पर तो सीधा यहाँ पर एक मूवी है, आपने मूवी देख ली, स्टार्टिंग में चला है, बीच में चला, ठीक है, उतना यहाँ पर इंसान देख सकता है। लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर वेब सीरीज़ हैं, सीज़न करके या वैसे अलग अलग सीरीज़ करके, यहाँ पे बहुत सारी सीरीज़ हैं, बहुत सारे यहाँ पर वेब सीरीज़ हैं, उनके पार्ट्स हैं, हर एक पार्ट में ये दिखा पाना, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इससे जो व्यूअर्स हैं उनके एक्सपीरियंस के ऊपर, उनके एंटरटेनमेंट के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा और उसकी वजह से यहाँ पर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स की साइड से उनका जो फोकस है वो घूम सकता है, ठीक है। और कभी-कभी वो जो एडवर्टीज़मेंट चलाया जाता है दोस्तों, आपको पता है ना वो एडवर्टीज़मेंट कैसा होता है कि काफ़ी सारे लोग यहाँ पर थोड़े से अनकंफर्टेबल हो जाते हैं वो एडवर्टीज़मेंट देख के, तो इससे भी कहीं ना कहीं काफ़ी सारे जो लोग हैं वो डिसेंसिटाइज हो सकते हैं ये सब चीज़ें देखकर, ऐसा भी यहाँ पर उनका कहना है। I hope आपको ये जो पूरा का पूरा मैटर है वो एग्जैक्टली समझ में आ चुका है कि आखिरकार ये पूरा मुद्दा है क्या। और एक बात और बता दूं, जो भी मैंने आपको बैकग्राउंड डेटा दिया है वो सब आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। इस पीडीएफ से आप डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि हर एक आर्टिकल के नीचे यहाँ पर एक स्ट्रिप लगा दी गई है, ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। और यहीं पर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है और उस बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के नीचे जस्ट यहाँ पर ये येलो वाला आपको एक ब्लॉक दिखेगा, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के लिए आपने करना क्या है, आप लोग एक ऐप डाउनलोड कर लेना जिसका नाम है एडोब एक्रोबेट, ठीक है। इसके बारे में आपको पता है, मैं इसमें एक नोटिस और लगा दूंगा, ठीक है, जिसमें ये चीज़ें मेंशन कर दूंगा कि आप ये ऐप डाउनलोड करके ये पीडीएफ आपको जो टेलीग्राम पर दिया जाता है इसको ओपन करोगे तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको उस ऐप के ज़रिए मिल जाएगी। बाकी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में अभी भी बढ़िया चांसेस को ज्वाइन करने का। क्वेश्चन यह है कि उस पेड ग्रुप में आपको मिलेगा क्या? मिलेगा ये, जैसे कि हम लोग डेली बेसिस पे करंट डिस्कस कर रहे हैं, अभी हम लोगों ने एक आर्टिकल डिस्कस किया टोबैको वाला, इसका बैकग्राउंड डेटा मैंने अभी आपको दिखाया। अब इस पीडीएफ से एक्सेस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, मुश्किल है। अब काफ़ी लोग यहाँ पर बहुत सीरियस एस्पिरेंट है जो कि नोट्स वगैरह बनाते हैं, ठीक है, कुछ चीज़ें नोट डाउन करते हैं, उनके लिए भी दिक्कत है। बार बार पीडीएफ, इस पीडीएफ का प्रिंट आउट निकलवाना भी एक बहुत बड़ी परेशानी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर वो जो कंटेंट है वो एग्जैक्टली आपको एक छोटे से डॉट के अंदर में दिया जाता है। तो वो सब चीज़ें कहीं ना कहीं आपकी हल कर दी जाती हैं इस ग्रुप के तहत, ठीक है। रोज़ अगर करते हो आप तो आपका टाइम भी बहुत ज़्यादा वेस्ट चला जाता है, तो इसलिए यहाँ पर सीधा आप एक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो अपने कन्वीनियंस के लिए। और उस ग्रुप का जो अमाउंट है just four nine nine for the life time access. उस ग्रुप में जो आपको पीडीएफ दी जाती है इस बैकग्राउंड डेटा की, वो दोस्तों आपको दो पीडीएफ मिलती हैं, एक हिंदी में और एक इंग्लिश में। और वो जो पीडीएफ्स होती हैं वो प्रिंटेबल फॉर्म की पीडीएफ होती हैं, यानी कि ए फोर साइज़ में पीडीएफ्स मिल जाएंगी। चाहो तो आप उसका सीधा प्रिंट आउट निकलवा कर अपने पास में रख सकते हो।
ठीक है। या फिर उसमें से पढ़ना हो तो सीधा पीडीएफ आपको दिया जाता है, उसमें एडिटिंग एडिटिंग करके पढ़ सकते हो, या फिर कुछ चीज़ें हाईलाइट करके रख सकते हो, या कुछ नहीं करना तो पीडीएफ उसमें पड़ी रहने दो, जिस तारीख का आपको चाहिए उस तारीख आप ओपन करके रख सकते हो। कई सारे लोगों की प्रॉब्लम ये भी है ना, हम कितना पीडीएफ स्टोर करके रखें, तो उसका सोल्यूशन भी यहाँ पर ये ग्रुप एक बहुत अच्छा सोल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो प्रोसेस है दोस्तों वो बहुत आसान है। आपने करना क्या है, व्हाट्सएप पर जाना, ये नंबर आपको दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight, इस नंबर पर मैसेज कर देना मुझे ग्रुप ज्वाइन करना है, आपको वहाँ से रिप्लाई आएगा। पेमेंट का प्रोसेस बताया जाएगा, पेमेंट के प्रोसेस के साथ साथ आपको डेमो वीडियो का एक लिंक मिलेगा, ठीक है। आप पूरे डेमो वीडियो को अच्छे से देख लेना कि भाई यहाँ पर मुझे क्या फ़ायदा हो सकता है, अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर अपना ये इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है। ना आगे आते हैं और आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। यार डेली हमारा फाइव के प्लस लाइक का टारगेट होता है, कल वाले टारगेट को आप पहुंचाने वाले हो, फोर पॉइंट नाइन हो चुके हैं, आज भी आप लोगों ने पूरा करना है। एक दो दिन रुक जाओ क्योंकि ये नया पैटर्न है, तो यहाँ पर इसको थोड़ा और अडेप्ट कर रहा हूँ, थोड़ा जल्दी जल्दी आपके पास में ये जो लेक्चर्स हैं वो थोड़े दिनों बाद आने शुरू हो जाएंगे। Now finally आते हैं हम लोग अपने सेकेंड आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी से लिंक कर सकते हो। यहाँ पे यूएपीए के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है, ये भी जानेंगे, आपके पॉलिटी का, ठीक है, एक जो स्टैटिक पोर्शन है वो भी कवर हो जाएगा। तो खैर मैटर क्या है वो पहले हम लोग समझ लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक न्यूज़ क्लिक है, ठीक है, न्यूज़ क्लिक के जो फाउंडर हैं उनको अरेस्ट कर लिया गया है, जैसे यहाँ पर ये फोटो देख पा रहे होंगे। Founder and editor in chief नाम है प्रबीर। अरेस्ट किया गया क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं बोला जा रहा है कि जो ये न्यूज़ क्लिक है, न्यूज़ क्लिक के पास में जैसे न्यूज़ एजेंसीज होती है ना, उसी प्रकार की ये न्यूज़ क्लिक भी है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इसके पास में जो फंडिंग है वो इधर उधर से फंडिंग आई है, गलत फंडिंग आई है। दूसरी चीज़ कहीं ना कहीं यहाँ पर यह देखने को मिला है कि जो टेररिज्म वाली जो एक्टिविटीज़ है वो कहीं ना कहीं न्यूज़ क्लिक की साइट से देखने को मिली हैं, फेक इन्फॉर्मेशन न्यूज़ क्लिक की साइट से देखने को मिली हैं। इस वजह से इनके सभी जो क्वार्टर्स हैं वहाँ पर छापा भी माना गया, छापा भी मारा गया था। तो दिल्ली पुलिस ने कल के दिन प्रबीर को, प्रबीर जो कि यहाँ पर न्यूज़ क्लिक के फाउंडर है, न्यूज़ क्लिक बेसिकली एक न्यूज़ पोर्टल है, आप सर्च करोगे तो आपको वेबसाइट मिल जाएगी, सारी जो न्यूज़ होती हैं उनको ये कवर करते हैं, बाकी सारी न्यूज़ एजेंसीज़ की तरह, ठीक है। तो क्या हुआ, इनको अरेस्ट कर लिया गया और अरेस्ट करने के साथ साथ यहाँ पर जो डेप्यूटी कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं सुमन नालवा, इन्होंने ये बोला कि छब्बीस लोगों के ऊपर हमें यहाँ पर शक था किसी ना किसी चीज़ को लेकर, जिसमें से नौ महिलाएं हैं। इन सबसे क्वेश्चनिंग की गई, इनके मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, डिवाइसेस सबको जब्त कर लिया गया है आगे इसको और इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। साथ ही साथ में बोला गया कि जो ये प्रोसीडिंग्स हैं ये चल रही थी और दो लोगों को यहाँ पे अरेस्ट किया गया। पुलिस ने इनके घरों में रेड मारी है, जर्नलिस्ट हो गए, ठीक है, इस न्यूज़ क्लिक से संबंधित जो भी जर्नलिस्ट हैं, ऑथर्स हैं, अकेडमिक्स हैं, कॉन्ट्रीब्यूटर्स हैं, सबके घरों में छापे मारे गए हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर ये जो छापे मारे गए ये किस केस में, क्योंकि ये जो न्यूज़ पोर्टल है, इस न्यूज़ पोर्टल का जो लिंक है वो बेसिकली एक टेररिज्म केस से देखने को मिला है, इस वजह से यहाँ पर ये हुआ है।
प्लस ये जो जर्नलिस्ट हैं, जर्नलिस्ट से कई सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं दिल्ली कम्युनल राइट्स जो हुए थे उसके बारे में, ठीक है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के दौरान यहाँ पर जो ये पूरा प्रोटेस्ट हुआ उस बारे में, फार्मर्स प्रोटेस्ट चला उस दौरान कहीं ना कहीं यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे अलग अलग एप्लीकेशंस यूज़ किए, एनक्रिप्टेड मैसेजेस के दौरान सिग्नल जो ऐप है वो यहाँ पर यूज़ किया, ठीक है। तो कई सारे एप्लीकेशंस यूज़ करके बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट की गई हैं इनके साइड से, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। तो जो स्पेशल सेल है दिल्ली पुलिस का, उन्होंने यहाँ पर एफआईआर भी रजिस्टर कर लिया है और ये जो सारी की सारी तहकीकात हो रही है यह यूएपीए के तहत हो रही है। यूएपीए की फुल फॉर्म है that is unlawful activities prevention act. तो इसका जो सेक्शन है सेक्शन नंबर 13, 16, 17, 18 एंड 22, इनके तहत एंटी टेरर एक्टिविटीज़ के तहत यहाँ पर मतलब सॉरी टेररिज्म एक्टिविटीज़ के तहत यहाँ पर इन लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है। इस वजह से ये पूरा का पूरा जो मैटर है वो न्यूज़ में आपको देखने को मिलेगा। इस प्रकार की फ़ोटोज़ भी आप लोगों ने यहाँ पर देखी होंगी। बोला जा रहा है कि किस तरीके से जो ये न्यूज़ क्लिक है, न्यूज़ क्लिक ने इधर उधर से जो फंड है उसको अवैध तरीके से एक्सेप्ट किया है। बोला यह जा रहा है कि जैसे न्यूज़ क्लिक का यहाँ पर ये फाउंडर है प्रवीर, ठीक है, तो न्यूज़ क्लिक को यहाँ पर फंड आया है नेवाइल रॉय सिंघम की साइड से, यहाँ से फंड आया है। और ये जो फंड है ये कैसे दिया गया है, world wide media holiday LLC के साइड से। देन उसके बाद में एक चाइनीज़ एम्फेसाइज़र हैं, चाइना पाकि चाइना की साइड से यहाँ पर चाइनीज़ एम्फेसाइज़र, उन्होंने भी यहाँ पर कुछ जो फंड्स है वो यहाँ पर इसको दिया है, पीपी के न्यूज़ क्लिक स्टूडियो को दिया है। तो ऐसा करोड़ों रुपए का फंड आया है, ठीक है, एज अ एफडीआई यहाँ पर दिखाया गया है, अवैध तरीके से उस फंड का गलत तरीके से यूज़ किया जा रहा है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है, जिस वजह से यहाँ पर अभी इनको अरेस्ट किया गया। आई होप आपको यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा जो मैटर है वो एग्जैक्टली समझ में आया। लेकिन दोस्तों ये पूरी की पूरी केवल और केवल न्यूज़ है, ये खबर है, आज चलेगी कुछ दिन चलेगी उसके बाद ख़त्म हो जाएगी। तो एग्ज़ाम में क्या पूछा जाएगा, तो एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से आपने ध्यान में रखना है कि एग्जैक्टली यूएपीए होता क्या है, ठीक है। यूएपीए डायरेक्टली आपसे एग्ज़ाम में पूछा जाने वाला है, ठीक है। तो यूएपीए क्या एग्जैक्टली होगा, इसका सारा का सारा बैकग्राउंड डेटा, बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। आओ समझेंगे यूएपीए के बारे में। चलो, UAPA that is unlawful activities prevention act, नाम से पता चल रहा है जितनी भी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ हैं उनको रोकने का ये काम करता है। अनलॉफुल एक्टिविटीज़ जो कि बेसिकली वो हो गई जो कि हमारे देश में अशांति फैलाने का काम करती हैं, हमारे देश की इंटीग्रिटी सॉवरेनिटी को अफेक्ट करने का काम करती है, देश में नफरत फैलाने का काम करेगी अलग अलग रिलीजन के बीच में, वो सब यहाँ पे अनलॉफुल एक्टिविटीज़ के तहत कंसीडर की जाती है। तो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ का मेन पर्सपेक्टिव क्या है कि जो भी पर्सन हमारे देश की इंटीग्रिटी सॉवरेनिटी के खिलाफ जा रहा हो, ठीक है, उसको यहाँ पर टैकल करना, उससे निपटना, उसको अरेस्ट करना। और इसी वजह से यहाँ पर यूएपीए को हम एंटी टेरर लॉ भी बोलते हैं, यानी आतंकवाद के खिलाफ यहाँ पर एक पर्टिकुलर कानून ये बोला जाता है।
अनलॉफुल एक्टिविटीज़ में क्या होती हैं, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, कोई भी एक ऐसा इंडिविजुअल या कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई संगठन भी हो सकती है, केवल इंडिविजुअल की बात नहीं है, इंडिविजुअल के साथ साथ संगठन भी हो सकता है। अगर उनका मेन इंटेंशन, मेन मकसद है कि भारत की सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी को पूरी तरह से अफेक्ट करना, उसको नुकसान पहुंचाना, भारत के अंदर एक दंगे करवाना, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये सारी चीज़ों के तहत जो यूएपीए है वो काम करने लगता है। और यूएपीए इस पूरे कानून के अगर आप अकॉर्डिंग देखोगे तो सारी जो पावर, एब्सोल्यूट पावर्स हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, केंद्र सरकार के पास में है। और किसी पर्सन को अगर अरेस्ट किया जाता है यूएपीए के तहत तो उसको अगर मामला बहुत ही ज़्यादा गंभीर है तो उसको डेथ पेनल्टी भी दी जा सकती है, मौत की सज़ा भी दी जा सकती है या उम्र कैद भी दी जा सकती है। ये बेसिकली हाईएस्ट पनिशमेंट्स हैं। वैसे तो कई सारे पनिशमेंट है, कई साल तक यहाँ पे अरेस्ट करके रखा जा सकता है, लेकिन जो हाईएस्ट पनिशमेंट है वो डेथ पेनल्टी या उम्र कैद, ये दोनों ही यहाँ पर हो सकता है यूएपीए के तहत। ना अब यूएपीए के कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं, वो प्रोविजंस आपको पता होना चाहिए। जैसे अगर बोला यहाँ पर यह जा रहा है कि जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, हमारी केंद्र सरकार यूएपीए कानून के तहत एक इंसान को आतंकवादी घोषित कर सकती है या किसी संगठन को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित कर सकती है। जैसा आपको पता होगा पीएफआई को बैन किया था लास्ट ईयर यूएपीए के तहत। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि एक इंसान या किसी ऑर्गेनाइजेशन को आतंकवादी घोषित करने के लिए क्या होना चाहिए। पहली चीज़, वो पर्टिकुलर पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन ने कहीं ना कहीं टेररिज्म जैसी, आतंकवाद जैसी जितनी भी एक्टिविटीज़ है उसमें पार्टिसिपेट किया हो, या टेररिज्म के लिए तैयारी कर रहा हो, या टेररिज्म को प्रमोट कर रहा हो, ठीक है, या फिर कहीं ना कहीं वो टेररिज्म में किसी और तरीके से वो कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हो। अगर ऐसा कोई पर्टिकुलर केस निकल कर आ रहा है तो उस केस में उस पर्सन या उस ऑर्गेनाइजेशन को कहीं ना कहीं एक टेररिस्ट पर्सन या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित किया जा सकता है। और ये घोषित करने की पावर हमारी केंद्र सरकार के पास में है इसी यूएपीए कानून के तहत। क्लियर हो गया ना। इस एक्ट के तहत दोस्तों एक इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है, तहकीकात करने के लिए यहाँ पर एक ऑफिसर होता है। इस ऑफिसर को अगर इन्वेस्टिगेशन करना है तो उसके लिए उसको सबसे पहले डीजीपी से अपनी एक अप्रूवल लेनी होती है, यानी जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होते हैं उनसे अप्रूवल लेने के बाद में वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जाकर जिसके ऊपर शक है उसकी प्रॉपर्टीज़, उसकी जितनी यहाँ पर संपत्ति है उसको जब्त कर सकता है, अगर वो पर्सन आतंकवाद से कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है तो। ठीक है, ये बेसिकली इस एक्ट में पहला एक और चीज़ देखने को मिलती है। और दूसरी ये भी है कि मान लो यहाँ पर इस यूएपीए के तहत किसी पर्सन को अरेस्ट किया गया और उसका केस एनआईए को सौंप दिया गया, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नाम की जो बॉडी है इसको सौंप दिया गया, तो एनआईए के जो ऑफिसर होते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करेंगे। लेकिन अगेन जैसे ऊपर क्या हो रहा था कि एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस से यहाँ पे परमिशन लेनी पड़ रही थी इन्वेस्टिगेटिंग इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, उसी प्रकार से एनआईए के अंदर में जो एक ऑफिसर होता है उसको director general of national investigation agency के ऑफिसर से, मतलब इसी डायरेक्टर जनरल से यहाँ पर अप्रूवल लेना पड़ेगा और अप्रूवल लेने के बाद में वो ऑफिसर जा सकता है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। और उस इन्वेस्टिगेशन के दौरान यहाँ पर किसी की प्रॉपर्टी जब्त करनी हो तो वो प्रॉपर्टी यहाँ पर जब्त की जा सकती है।
ठीक है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो हमारे एनआईए के ऑफिसर्स हैं इनके पास में भी पावर आ जाती है इस यूएपीए के तहत, आपने ध्यान में रखना है। हम आगे आते हैं। क्वेश्चन यह है कि मान लो यहाँ पर यूएपीए लागू हो गया, कहीं पर किसी के ऊपर लागू हो गया, तो क्या-क्या प्रोसीजर्स फॉलो किए जाते हैं। पहला, जब हमारी केंद्र सरकार किसी एक संगठन को अनलॉफुल डिक्लेयर कर देती है तो अनलॉफुल डिक्लेयर करने के बाद में एक ट्राइब्यूनल बनाया जाता है। ट्राइब्यूनल बेसिकली हमारे कोर्ट की तरह होता है, जैसे कोर्ट होता है वैसे ट्राइब्यूनल भी होता है, उसमें भी जज होते हैं, वो केसेस को हैंडल करते हैं, लेकिन कोर्ट से अलग होता है। कोर्ट में जाने से पहले यहाँ पर ट्राइब्यूनल क्रिएट किया जाता है। तो यहाँ पर हमारी केंद्र सरकार जब एक ऑर्गेनाइजेशन को अनलॉफुल डिक्लेयर करेगी तो एक ट्राइब्यूनल भी यहाँ पर हमारी केंद्र सरकार ही बनाएगी, ताकि वो जो ट्राइब्यूनल है वो इस पर्टिकुलर मैटर में थोड़ा और ज़्यादा इन्वेस्टिगेट कर सके, थोड़ा और तहकीकात करने के बाद में जो सरकार ने अपना डिसीजन लिया अनलॉफुल डिक्लेयर करने का वो सही है या नहीं है वो यहाँ पर बता सके। सिंपल, ये पहला प्रोसीजर में प्रोसीजर नंबर वन। दूसरा, हमारी केंद्र सरकार की साइड से नोटिफिकेशन आता है, ठीक है भाई, कि यहाँ पर ये अनलॉफुल एक्टिविटी दिखा रहा है, इसको यहाँ पर आतंकवादी घोषित किया जाए। तो जो नोटिफिकेशन होता है गवर्नमेंट की साइड से वो तब तक कह सकते हो कि अप्रूवल नहीं होगा उसका जब तक जो ट्राइब्यूनल, जो कोर्ट को बनाया गया, एक बेसिकली ट्राइब्यूनल को अपॉइंट किया गया है, वो ट्राइब्यूनल कहीं ना कहीं उस डिसीजन को कंफर्म नहीं कर देता। जब तक ट्राइब्यूनल कंफर्म नहीं दे कर देता, उस चीज़ को बिल्कुल अप्रूवल नहीं दे देता, तब तक यहाँ पर जो सरकार का नोटिफिकेशन है उसको यहाँ पर एक मंजूरी नहीं मिलती है। प्लस जो हमारी गवर्नमेंट है उनको कहीं ना कहीं एक नोटिफिकेशन हमारे ट्राइब्यूनल को भेजना पड़ता है तीस दिन के अंदर अंदर। जैसे यहाँ पर सरकार एक गैजेट नोटिफिकेशन जारी कर देगी, ठीक है, कि भाई यहाँ पर इस ऑर्गेनाइजेशन को, इस इंसान को बैन करना है, तो नोटिफिकेशन जारी करने के तीस दिन के अंदर अंदर ट्राइब्यूनल को एक नोटिफिकेशन देना पड़ता है। फिर ट्राइब्यूनल यहाँ पर उन सारे पर्टिकुलर केसेस को देखता है, फिर ट्राइब्यूनल यहाँ पे कंफर्म करेगा कि ये बात सही है या नहीं है, क्योंकि ट्राइब्यूनल इन्वेस्टिगेट करेगा। और इन्वेस्टिगेशन करने के बाद में अगर यहाँ पर कोई चीज़ निकल कर आती है कि हाँ, अगर ट्राइब्यूनल सरकार से सहमत होता है तो उस इंसान की ऑर्गेनाइजेशन या फिर कह सकते हो वो जो पर्टिकुलर पर्सन है जिसको भी यूएपीए के तहत चार्ज किया गया है उसको बैन किया जा सकता है। क्लियर हो गया? आगे आता है। जब केस चल रहा होता है ना दोस्तों, तो यहाँ पर जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स हैं, वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स क्या करते हैं, अलग अलग और यानी कि जो भी हमारी ऑर्गेनाइजेशन है या जो भी पर्सन है, ऐसे तो उसके ऊपर सीधा यूएपीए नहीं ठोका जाएगा, ठीक है, कुछ कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ दिख रही होंगी उसके बाद यूएपीए ठोका जाएगा। अगर यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि वो पर्सन के खिलाफ पहले भी कई केसेस हैं, एनआईए का, ईडी का कोई केस है, तो वो सारी की सारी रिपोर्ट्स भी यहाँ पे ट्राइब्यूनल को सौंप दी जाती हैं ताकि यहाँ पर उसकी अच्छे से इन्वेस्टिगेशन की जा सके, ट्राइब्यूनल अपना एक अच्छा डिसीजन दी जा दी, दे सके। समझ गए? ये यहाँ पर पूरा का पूरा प्रोसेस, ये पूरा का पूरा प्रोसीजर यूएपीए को लागू करने का। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि आखिरकार ये यूएपीए ट्राइब्यूनल एग्जैक्टली क्या है, क्योंकि अभी दोस्तों मैंने आपको यूएपीए ट्राइब्यूनल के बारे में बताया, तो यूएपीए एक ट्राइब्यूनल प्रोवाइड करवाता है, सरकार यहाँ पे उसको बनाती है और यहाँ पे कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा जो ट्राइब्यूनल है इसको एक रिटायर्ड या फिर जो हाई कोर्ट के सिटिंग जज हैं वो यहाँ पर इसको हेड करते हैं। तो हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज हो सकते हैं या सिटिंग जज हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सरकार की साइड से नोटिफिकेशन आने के बाद में जो ट्राइब्यूनल्स हैं इसको यहाँ पर बनाया जाता है। ये आपने जैसे मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, ये बार बार वो चीज़ें रिपीटेड हैं। आगे आते हैं, यूएपीए इस वाल इस पर्टिकुलर कानून का कई बार क्रिटिसिज्म भी होता है। ये तो आपको दिख रहा है कि हाँ क्लियरली यहाँ पर ये जो कानून है ये कहीं ना कहीं एंटर टेररिज्म की तरह काम कर रहा है, एंटी टेररिज्म की तरह काम कर रहा है, यानी कि आतंकवाद से लड़ने का काम कर रहा है। दूसरा, किसी पर्टिकुलर पर्सन के ऊपर यहाँ पे शक है कि भाई यहाँ पर वो एक खतरा साबित हो सकता है देश के लिए, उसको भी यहाँ पर चार्ज कर लिया जाता है यूएपीए के तहत। तो कभी कभी यूएपीए के क्रिटिसिज्म भी हैं, कई सारे लोग ऐसे हैं जो कि यहाँ पे बात करते हैं ये कानून बिल्कुल सही नहीं है, इससे सरकार के पास में सारी पावर्स हैं, सरकार किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को आतंकवादी घोषित कर सकती है केवल एक शक के आधार पर कि हाँ उनको शक है, बिना किसी प्रोसेस के। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इससे एक पर्टिकुलर पर्सन के जो उनके राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, वो फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन होता है। एग्जैक्टली ये यहाँ पर मेंशन किया गया। दूसरा दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये जो प्रोसेस है ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है। यूएपीए का पूरा प्रोसेस टाइम कंज्यूमिंग क्यों है? क्योंकि जितने भी केसेस अभी यूएपीए के देखने को मिले हैं इनमें से 43% जो केसेस हैं यहाँ पर चार्जशीट को फाइल करने में एक साल से ज़्यादा लग गया या एक साल दो साल लग गए। तो इससे कहीं ना कहीं जो जस्टिस है, जो न्याय है, उसमें भी एक बहुत बड़ा डिले देखने को मिला, बहुत बड़ी देरी देखने को मिली। ये भी यहाँ पर एक पर्टिकुलर केस हमको देखने को मिल जाता है, समझ गए। तो इसके लिए कई बार लोग क्रिटिसिज्म करते हैं, आलोचना करते हैं कि यूएपीए सही नहीं है। आपको मैटर समझ में आ गया। अब आप देख रहे हो ये आर्टिकल के दम पर, यानी कि ये आर्टिकल न्यूज़ में था, इस वजह से आपने पॉलिटिक, आपने लक्ष्मीकांत की किताब उठाओगे तो आपने यूएपीए कवर कर लिया, बेसिक चीज़ें तो कवर कर ली। अब आप पढ़ोगे तो कहोगे यार क्लियर हो गया मेरा। तो इस तरीके से आपने कवर करना। मैंने करंट को पूरा स्टैटिक से लिंक कर दिया, जैसे हम पहले कवर कर रहे थे वैसे एग्जैक्टली हमारा पूरा एनालिसिस चल रहा है। अब ये आर्टिकल कहोगे इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इतना डिटेल में पढ़ने की क्यों ज़रूरत थी? ये देखो, ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि UPSC ने मेंस में 2021 में, फिर 2019 में दो बार सवाल पूछा है इस पर्टिकुलर टॉपिक से संबंधित। जैसे आप देख पाओगे 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था, analyse the multi dimensional challenges posed by external state and non state actors to the internal security of India, also discuss the measures required to taken to combat these threats. आपने क्या एनालाइज करना है, जो भी बहुत सारी चुनौतियां हैं जो हमारे एक्सटर्नल स्टेट या नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, है ना, भारत के लिए कितना ज़्यादा यहाँ पर ये खतरा साबित हो सकते हैं या खतरा है कितने बड़े ये, है ना, ये यहाँ पर आपने बताना था। साथ ही साथ में यहाँ पर ये भी बताना था कि हम क्या क्या स्टेप्स उठा सकते हैं इन सब खतरों से लड़ने के लिए। नॉन स्टेट एक्टर आप समझ रहे हो ना, जैसे हमारी एनजीओ वगैरह कोई नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होगी, यहाँ पे गवर्नमेंट का काफ़ी कोई इतना बड़ा रोल नहीं है। एनजीओ वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। कई बार एनजीओ यहाँ पर देश की सिक्योरिटी चैलेंज के लिए काफ़ी बड़ा खतरा बन जाता है, क्योंकि वहाँ पे भी फॉरेन फंडिंग आती है, उस फॉरेन फंडिंग का गलत यूज़ होने लगता है। समझ रहे होंगे ये पूरा मैटर। तो कैसे इन चैलेंजेस से लड़ा जा सकता है ये यहाँ पे आपने समझाना था 2021 में।
थोड़ा मैच होता हुआ क्वेश्चन है। इसी प्रकार से मेंस प्रीवियस ईयर में 2019 में डायरेक्टली यहाँ पे सवाल पूछा गया। एक और सवाल क्या है कि इंडियन गवर्नमेंट ने हाल ही में जो ये आतंकवाद से लड़ने का कानून है इसको और ज़्यादा मजबूत कर दिया। कैसे? यूएपीए 1967 का, क्योंकि दोस्तों ये अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट जो है ये 1967 का कानून है, ठीक है। तो इस कानून के अंदर हम लोगों ने संशोधन किया, अमेंड किया। अमेंड करने के बाद में क्या हुआ, इसको हमने मजबूत कर दिया। इसी प्रकार से नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एक्ट को हमने मजबूत कर दिया। तो पूछा ही जाता है कि हमारे इस सिक्योरिटी इन्वायरमेंट में क्या क्या चैलेंजेस हैं, साथ ही साथ में आपने ये भी डिस्कस करना है कि जो यूएपीए है इसको इतना ज़्यादा जो मजबूत किया जा रहा है, इसके खिलाफ में कई सारी जो ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है, ऐसी संगठन जो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं मानव अधिकार की बात करती हैं, वो इसके खिलाफ क्यों खड़ी हैं। तो मैंने आपको बताया था ना अभी क्रिटिसिज्म क्यों हो रहा है, क्रिटिसिज्म भी मैंने आपको मेंशन किया। तो ये ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन उसके खिलाफ में क्यों खड़ी है ये भी आपने बताना है। तो दोनों क्वेश्चन में से आज आप कोई सा भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। जो मेंस का क्वेश्चन होता है, मेंस के क्वेश्चन में आप दोनों में से कोई सा भी लिख सकते हो, आपके ऊपर चॉइस है, ठीक है। जैसे आप यूएपीए से ज़्यादा संबंधित है तो आप इस वाले 2019 वाले मेंस पीवाईक्यू को अटेम्प्ट करना। हिंदी में आज नहीं ला पाया हूँ, माफ़ी चाहूँगा, ठीक है। खैर मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, जो हमारा मेंस वाला जो ग्रुप है उसमें मैं टेलीग्राम में हिंदी में भी डाल दूंगा, तो आप वहाँ से पढ़कर इसका आंसर दे सकते हो। खैर मैंने आपको पूरा ही क्वेश्चन समझाया। अब दोस्तों इसका आंसर लिखने के बाद में आपने कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. आप फुल फॉर्म लिखोगे, वहाँ पे ऑलरेडी सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर को लिखकर जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। समझ गए? तो आज का मेंस का क्वेश्चन हो गया समाप्त। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल देखो, अगला आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको थोड़ा जूम करके यहाँ पर पढ़ते हैं ताकि आपको क्लियरली दिखाई पड़े। तो हमारा जो आईसीएमआर है, that is Indian Council of Medical Research. ICMR का मेन मकसद है कि जो कैंसर की बीमारी है इंडिया में उसका पता लगा पाना थोड़ा सा मुश्किल है, या फिर उसकी फैसिलिटीज़ हमारे पास में ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। तो हमें कैंसर स्क्रीनिंग का जो यहाँ पर ये पूरा का पूरा प्रोसेस है इसको और ज़्यादा बढ़ाना होगा। कैंसर के ट्रीटमेंट्स को हमें डिस्ट्रिक्ट लेवल पर इंक्रीज़ करना होगा। उसके लिए आईसीएमआर एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है, वो इस आर्टिकल में मेंशन किया गया। तो दोस्तों यहाँ पे मेंशन किया जा रहा है कि कुछ ही डिस्ट्रिक्ट्स आपको इंडिया में ऐसे देखने को मिल जाते हैं जो कि इफ़ेक्टिव तरीके से कहीं ना कहीं कैंसर से लड़ने के लिए अपने पास में कुछ फैसिलिटीज़ को रखते हैं। बहुत कम ऐसे यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स हैं और ज़्यादातर डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जहाँ पर कैंसर से संबंधित कोई ना ना तो आप स्क्रीनिंग करवा पाओगे वहाँ पे, ना ही आपका ट्रीटमेंट हो सकेगा, कोई फैसिलिटीज़ वहाँ पर अवेलेबल नहीं है। और कैंसर में सबसे प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक चीज़ यही है कि डायग्नोसिस करना, पता लगा पाना कि उस इंसान को कैंसर है या नहीं है।
ठीक है। और अगर यहाँ पे स्टार्टिंग में ही पता लगा लिया जाए तो इससे बहुत सारे इमीडिएट स्टेप्स उठाने के बाद में उस कैंसर का जो असर है वो यहाँ पे कम किया जा सकता है, पॉसिबिलिटी इंसान को बहुत जल्द बचाया जा सकता है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमारा डायग्नोसिस का प्रोसीजर बहुत ज़्यादा कमज़ोर होना कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में। तो इस काउंसिल ने यहाँ पर इन सब चीज़ों को देखा और देखने के बाद में ये बोला कि देखो इंडिया में वाकई में हेल्थ को लेकर चैलेंजेस बहुत सारे हैं और कहीं ना कहीं जब बात करेंगे कैंसर की तो कैंसर वाली बीमारी सबसे ज़्यादा आज के समय पर चाइना में है, उसके बाद यूएस में है और तीसरे नंबर पर इंडिया आता है जहाँ पर ये बीमारी आपको देखने को मिलती है। और कहीं ना कहीं आने वाले समय में 2020 से लेकर 2040 या 20 साल के गैप में अगर आप देखोगे तो कैंसर के केसेस 57% से इंक्रीज़ होंगे 2040 तक, ऐसा भी यहाँ पर एक अनुमान लगाया जा रहा है। और इस कैंसर में देखो दोस्तों अलग अलग प्रकार के कैंसर होते हैं, मेन और फीमेल दोनों के अंदर में, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं कैंसर के बीच में, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा भी। तो अगर हम लोग एक लॉन्ग टर्म प्लान में देखें तो काउंसिल का मेन मकसद है कि एक अच्छा quality of cancer screening provide करवाया जाए हमारे पूरे देश भर में। सभी डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में इस प्रकार के यहाँ पर डायग्नोसिस करने का प्रोसेस होना चाहिए ताकि एक इंसान के अंदर में कैंसर है या नहीं है इसका पता लगाया जा सके, ताकि उसका ट्रीटमेंट जल्द से जल्द स्टार्ट किया जा सके। और इसके ऊपर आईसीएमआर काम कर रहा है और जल्द से जल्द आने वाले समय पर ये फैसिलिटीज़ हर एक डिस्ट्रिक्ट्स में प्रोवाइड करवाई जाएंगी। और ये जो प्रोजेक्ट है ये चार साल का प्रोजेक्ट होगा, ऐसा आईसीएमआर ने मेंशन कर दिया है, समझ गए। जिसमें होगा क्या एग्जैक्टली यहाँ पर आप उस मशीन के थ्रू घर पर भी यहाँ पर स्क्रीनिंग कर सकते हो। किसी पर्टिकुलर पर्सन को अगर घर में वो फैसिलिटीज़ चाहिए तो वो भी यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जा सकती है, या घर घर जाके यहाँ पर वो ट्रीटमेंट दिया जा सकता है, चेक किया जा सकता है कि कैंसर के पेशेंट्स कितने हैं। तो ये जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है इस पर आईसीएमआर काम कर रहा है, चार साल लगेंगे इसको इंप्लीमेंट करने में, ये आपने ध्यान में रखना है। लेकिन बात यह है, क्या ये न्यूज़ के लिए इतना मतलब कि एग्ज़ाम है बस खाली इतना ही कुछ था जो कि हमसे पूछा जा सकता है? नहीं, एग्जाम में यहाँ पर दोस्तों आपसे कैंसर के बारे में और भी वेरियस चीज़ें पूछी जा सकती हैं जिसको आप मेंस में, एस्से राइटिंग में कहीं पर भी आराम से यूज़ कर सकते हो। इवन एथिक्स के अंदर भी यहाँ पे कोई पर्टिकुलर केस स्टडी आती है इससे संबंधित तो वहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। नाउ अभी मैं थोड़ा सा यहाँ पर इसको बताता हूँ डिटेल से कि कैंसर को लेकर एग्जैक्टली हमारे कंट्री में सिनेरियो है क्या। तो दोस्तों कैंसर यहाँ पर कहीं ना कहीं जब बात करते हैं ग्रुप ऑफ डिजीज़ की तो उसमें से यहाँ पर एक बड़ी डिजीज़ ये भी है। अब ऐसा नहीं कि कैंसर बेसिकली एक ही पर्टिकुलर ऑर्गन को अफेक्ट करेगा, बॉडी में किसी भी ऑर्गन किसी भी अंग के ऊपर यहाँ पर असर पड़ सकता है, किसी भी ऑर्गन किसी भी टिश्यू को ये बुरी तरह से अफेक्ट कर सकता है। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि कैंसर में होता क्या है। दोस्तों आपको पता है हमारी बॉडी सेल्स से बनी है, किससे? कोशिकाओं से। और जब सेल्स की एक एबनॉर्मल ग्रोथ, जो ग्रोथ नहीं होनी चाहिए थी वैसी एक्स्ट्रा ग्रोथ होने लगती है तो यहाँ पर वो कैंसर कहलाती है। हमने देखा होगा कई सारे लोगों के अंदर ट्यूमर हो जाता है, ठीक है, गांठें पड़ने लगती हैं बॉडी के अंदर, और वही ट्यूमर धीरे धीरे यहाँ पर वो ट्यूमर कह सकते हो स्टार्टिंग स्टेज है, फिर धीरे धीरे वो कैंसर में बदल जाता है। जो सेल्स की एबनॉर्मल ग्रोथ है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिजास्टर्स होती हैं, उसको हम लोग यहाँ पर कैंसर की कैटेगरी में रखते हैं। कैंसर मतलब सेल्स का एबनॉर्मल ग्रोथ होना, समझ गए।
और कहीं ना कहीं यहाँ पर जैसे मैंने बोला ट्यूमर, ट्यूमर एक सबसे कॉमन चीज़ आपको देखने को मिल जाती है जिसकी वजह से कैंसर सबसे ज़्यादा हो रहा है। और कैंसर की जब बात करते हैं तो कैंसर के अलग अलग प्रकार हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप देखोगे लंग कैंसर, प्रोस्टेट, उसके बाद कोलोरेक्टल हो गया, स्टमक हो गया और लिवर कैंसर। ये जितने पांच प्रकार के कैंसर बताएं, ये कैंसर सबसे ज़्यादा कॉमन है पुरुष में, सबसे ज़्यादा कॉमन, यानी सबसे ज़्यादा केसेस इन्हीं कैंसर के आते हैं पुरुषों के अंदर। लेकिन जब बात करते हैं हम लोग फीमेल की, महिलाएं की, तो वीमेन में ब्रेस्ट कैंसर, उसके बाद कोलोरेक्टल, लंग, सर्विकल और थायराइड कैंसर, ये कुछ कैंसर हैं जो कि सबसे ज़्यादा कॉमन है वीमेन में। ये यहाँ पर कैंसर्स की कैटेगरीज हमने डिस्कस की। अब कैंसर का ओवरऑल बर्डन कितना ज़्यादा है वो समझो। कैंसर बेसिकली एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, ऐसे तो फैलती नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ उसी कैटेगरी में रखते हैं। तो कैंसर कहीं ना कहीं यहाँ पर कह सकते हो आज के समय पर एक ऐसी लीडिंग बीमारी है जिसकी वजह से इंसान की जान भी जा रही है। और दुनिया भर में, ऐसे नहीं केवल इंडिया में, इंडिया में तो है ही, दुनिया भर में भी ऐसा ही हो रहा है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग कैंसर आज के समय में दूसरा सबसे मुख्य कारण है मृत्यु का दुनिया भर में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 2018 का डेटा यूज़ करके बताया कि 2018 में तो ये हालत थी और आज भी यही सिनेरियो है, एक बहुत बड़ा कारण बन चुका है कैंसर लोगों की मृत्यु का। मैं आपको बता दूं 2018 में लगभग 18 मिलियन केसेस आए थे दुनिया भर से कैंसर के, जिसमें से 1.5 मिलियन केसेस केवल और केवल भारत से थे। और उस समय पर 0.8 मिलियन कैंसर डेथ हुई थी इंडिया में 2018 के अंदर में। ठीक है, दुनिया भर में 9.5 मिलियन डेथ हुई थी, उसमें 0.8 मिलियन इंडिया से हुई थी। तो जो नंबर ऑफ कैंसर के केसेस हैं ये कहीं ना कहीं 2040 तक भारत के अंदर डबल होने वाले हैं, ऐसा भी एक अनुमान है। अच्छी चीज़ यहाँ पर यह है कि कैंसर से जो होने वाली मृत्यु है इसको रोका जा सकता है, इसको प्रिवेंट किया जा सकता है। दोस्तों 30 से 50% जो कैंसर की वजह से डेथ हो रही है उनको रोका जा सकता है और रोकने के लिए हमें कुछ बेसिक चीज़ों के ऊपर फोकस करना होगा। सबसे पहले तो तंबाकू का जो यूज़ है उसको कंट्रोल करना होगा, क्योंकि तंबाकू के यूज़ की वजह से भी बहुत सारे कॉमन कैंसर्स हमको देखने को मिल रहे हैं मेन में। तंबाकू हो गया, अल्कोहल का यूज़ हो गया, हमारी जो डाइट है वो काफ़ी ज़्यादा गंदी है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन हो गया, ठीक है, सूर्य की जो डायरेक्ट किरणें होती हैं, पॉल्यूशन हो गया, क्रोनिक इन्फेक्शंस हो गया। तो ये कुछ यहाँ पर चीज़ें हैं जिसकी वजह से यहाँ पर कैंसर्स बढ़ जाते हैं। तो इन चीज़ों के ऊपर थोड़ा ध्यान रखें, इनको कंट्रोल करके कहीं ना कहीं जो डेथ है ड्यू टू कैंसर इनको प्रिवेंट किया जा सकता है, रोका जा सकता है। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि कैंसर के ट्रीटमेंट्स क्या हैं। तो ट्रीटमेंट में कई सारे ट्रीटमेंट, कई सारी थेरेपीज़ होती हैं। कुछ दिनों पहले कई सारी थेरेपीज़ मैंने आपको पढ़ाई भी थी। आजकल नई नई चीज़ें आ रही हैं। आजकल नया इंजेक्शन बना दिया गया है जो कि सात मिनट में इंजेक्शन अगर यहाँ पे आपकी बॉडी में डाल दिया जाएगा, जो कि यहाँ पर जो ट्रीटमेंट है उससे शुरू हो जाएगा। तो ट्रीटमेंट की जब बात करते हैं तो उसमें यहाँ पर सर्जरी है, कैंसर की मेडिसिन है, रेडियोथेरेपी है, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। पैलिएटिव केयर यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाता है, जिससे एक पेशेंट की, एक मरीज़ की जो ज़िंदगी है, उसकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, इसको इम्प्रूव करने के ऊपर फोकस किया जाता है।
फिर दुनिया भर में कई सारे इनिशिएटिव्स हैं कैंसर को लेकर, जैसे कि यहाँ पर एक सबसे बड़ा इनिशिएटिव है international agency for research on cancer. इस पर्टिकुलर पूरी बॉडी को यहाँ पर बनाया गया था 1965 में। डब्ल्यू एच वर्ल्ड हेल्थ असेंबली ने यहाँ पर इस पूरे बॉडी को यहाँ पर तैयार किया। ये बॉडी कहीं ना एक स्पेशलाइज कैंसर एजेंसी आपको देखने को मिल जाती है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको पता होना चाहिए कि दुनिया भर में वर्ल्ड कैंसर डे को भी यहाँ पर ऑब्जर्व किया जाता है ताकि कैंसर को लेकर एक जागरूकता फैलाई जा सके। कब ऑब्जर्व किया जाता है, तारीख ध्यान रखना, फोर्थ फरवरी, चार फरवरी, हर साल चार फरवरी को यहाँ पर वर्ल्ड कैंसर डे भी ऑब्जर्व किया जाता है। तो ये था यहाँ पे particular discussion regarding cancer. GS paper number two health के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल एग्जाम के लिए specially GS paper number three economy के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बात की जा रही है manufacturing PMI slips to five month low. दोस्तों जो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है, ठीक है, उसी इंडेक्स की बात की जा रही है। ये इंडेक्स क्या दर्शाता है कि हमारे भारत देश में मैन्युफैक्चरिंग किस लेवल पर हो रही है, इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग किस लेवल पर हो रही है। तो वो जो मैन्युफैक्चरिंग है ये अब की बार, यानी स्पेशली बात की जा रही है हमारे सितंबर के महीने की, ठीक है, अभी यहाँ पर अक्टूबर में हम, तो सितंबर के महीने में जो यहाँ पर हमारी मैन्युफैक्चरिंग है वो बिल्कुल पिछले पाँच महीनों के कंपैरिजन में भी बहुत ज़्यादा कम रही है। बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ में हमारी मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कम हुआ है, ऐसा यहाँ पर परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स ने बताया है। क्योंकि अगर आप देखोगे पिछले पाँच महीने का जो डेटा है वो लगभग यहाँ पर 58.6 के आसपास स्कोर है, ठीक है। यानी कि अगर आप देखोगे जैसे कि यहाँ पर अगस्त की बात करेंगे तो अगस्त के महीने में जो हमारा स्कोर था परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का वो कितना था, वो था 58.6। लेकिन अभी जो अभी डेटा आया है हमारे सितंबर के महीने का, क्योंकि अभी अक्टूबर लग गया है, सितंबर के महीने का जो डेटा आया है उसमें जो स्कोर दिया गया है पीएमआई के अंदर में वो है 57.5। तो अगस्त के कंपैरिजन में सितंबर में 57.5 है ये। तो दोस्तों यानी पिछले महीने के कंपैरिजन में भी इस बार पीएमआई डाउन हुआ। और इसके पिछले और कुछ साल देखोगे तो सभी जगह पर इसी तरीके से, सॉरी कुछ महीने देखोगे तो सभी जगह पर उसी तरीके से है। तो बोला जा रहा है कि पिछले पाँच महीनों के अंदर अंदर सबसे कम पीएमआई जो अब की बार देखने को मिला है वो सितंबर के महीने में देखने को मिला है, ठीक है। इसी वजह से एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। और एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है, क्योंकि आपने केवल और केवल एक फैक्चुअल डेटा पढ़ना है कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स दोस्तों एग्जैक्टली होता क्या है, क्योंकि एग्जाम में ये जो परसेंटेजेस हैं कभी नहीं पूछी जाती हैं, आपको पता है। ये आप इतिहास पूरा देख सकते हो, पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा लो आज से दस पंद्रह बीस साल के भी, कहीं नहीं पूछा जाएगा ये परसेंटेज। तो पूछा जहाँ पे गया है वो है एक फैक्चुअल डेटा जो कि आपको पता भी होना चाहिए कि आखिरकार ये जो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है वो एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है, कैसे काम करता है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, ये बेसिक डिटेल्स हैं जो सीधा आपको मेंस में भी पूछी जाएंगी। चलो एक एक करके समझते हैं पीएमआई क्या होता है। तो पीएमआई दोस्तों एक सर्वे है, सर्वे है जहाँ पे हम लोग हर महीने ये देखते हैं कि हमारे देश में मैन्युफैक्चरिंग लेवल किस लेवल पर हुई है, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कैसा ग्रो किया है। और ये जो पीएमआई है ये मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ सर्विस सेक्टर के लिए भी आता है। फिलहाल अभी केवल ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का रिलीज़ हुआ है।
सर्वे मतलब कुछ यहाँ पे लोग होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, हर बिजनेस में जाके पूछते हैं, उनसे जाके पूछते हैं भाई पिछले महीने के कंपैरिजन में आपकी बार आपकी मैन्युफैक्चरिंग कैसी रही, वो जवाब देते हैं भाई ऐसी ऐसी रही। तो वो डेटा जो निकल कर आता है उसके बेसिस पर पीएमआई को तैयार किया जाता है। और इस परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का जो मेन पर्पज़ होता है वो हमारा ये होता है कि ये हमको एक इन्फॉर्मेशन दे सके कि हमारे देश में बिजनेस की जो करंट सिनेरियो है वो क्या है और फ्यूचर में क्या हालात हो सकते हैं। परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स ये बताएगा भाई अभी मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी डाउन हो गया, पिछले कुछ समय पर डाउन होता जा रहा है लगातार, तो आगे पॉसिबिलिटी और कम हो जाए। तो बिजनेस कंडीशंस के बारे में सारा डिटेल हमको प्रोवाइड करवाता है ये पीएमआई। तो पीएमआई का पर्पज़ आपको समझ में आ गया। अब दोस्तों मैंने जैसे बोला है कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का जो कैलकुलेशन है ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए अलग होता है और सर्विस सेक्टर के लिए अलग कैलकुलेशन होता है, दोनों के लिए अलग अलग होता है। और यहाँ पे जब भी इंडेक्स तैयार करते हैं तो यहाँ पे नंबर दिया जाता है ज़ीरो से लेकर सौ के बीच में। और सपोज़ यहाँ पे ज़ीरो से सौ के बीच में किसी महीने को नंबर दिया गया, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो हमारा अगस्त का महीना था, ठीक है, मैं आपको समझा रहा हूँ, केवल अगस्त का महीना था फॉर एग्जांपल, इसमें पचास स्कोर दिया गया है। पचास मतलब ना यहाँ पर हमारी मैन्युफैक्चरिंग बढ़ी है ना ही कम हुई है, ये यहाँ पर एक फिक्स नंबर है। और पचास से कम अगर नंबर दिया जाएगा तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो अगस्त के महीने में कम हुई है, ऐसा यहाँ पर दर्शाया जाएगा। पचास से ऊपर है यानी कि थोड़ी सी इंक्रीज होती हुई नजर आई है। लेकिन अब यहाँ पर इसको आप दूसरे महीने से कंपैरिजन करोगे तो वो अलग सिस्टम है। ये तो खैर मैंने आपको ये बता दिया कि एग्जैक्टली ये नंबर कैसे देखा जाता है। अब सपोज़ यहाँ पे अभी हम सितंबर की बात करेंगे। अब सपोज़ यहाँ पर सितंबर के महीने में ये जो नंबर है ये बावन आया, ठीक है, ये जो स्कोर यहाँ पर नंबर दिया है फिफ्टी टू मिला। तो सितंबर के महीने में यानी कि अगस्त के कंपैरिजन में सितंबर के महीने में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हमारा थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है, ठीक है, ये बात यहाँ पर आपने ध्यान में रखनी है। तो फिफ्टी मतलब होता है अगर पचास से नंबर ऊपर है यानी कि आपकी इंडस्ट्री एक्सपैंड हुई है, और पचास है केवल तो यानी कि कोई बदलाव नहीं हुआ। पचास से कम है यानी कि आपके अंदर गिरावट हुई, यानी कॉन्ट्रैक्शन हमको देखने को मिला है, ठीक है। और अगर आप पिछले महीने से कंपैरिजन करोगे तो वो डेटा आपको अलग से निकालना पड़ेगा, मतलब कि पिछले महीने कितना था और अब की बार कितना है। फॉर एग्जांपल अगस्त के महीने में यहाँ पर ये अट्ठावन था और सितंबर के महीने में सत्तावन है, तो अगस्त के कंपैरिजन में अगस्त के कंपैरिजन में जो सितंबर का महीना है उस समय पर कम हुई है मैन्युफैक्चरिंग। अब ये परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स तैयार कौन करता है ये भी आपसे पूछा जाएगा। आईएचएस मार्केट तैयार करता है दोस्तों। आईएचएस मार्केट केवल भारत के लिए ही नहीं, चालीस अलग अलग दुनिया भर की जो कंट्रीज़ हैं उनके लिए भी इस प्रकार का इंडेक्स तैयार करता है। आईएचएस मार्केट दुनिया भर में इंफॉर्मेशन के मामले में एक बहुत बड़ा लीडर है। आईएचएस मार्केट हमारे एस एंड पी का, एस एंड पी ग्लोबल नाम की जो यहाँ पर एक एजेंसी है उसका हिस्सा भी है। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब क्वेश्चन यहाँ पर आता है कि सर थोड़ा थोड़ा जो ये परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है ना, ये हमको आईआईपी की तरह लग रहा है, क्योंकि आईआईपी भी रिलीज होता है। आईआईपी क्या होता है? यह है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। ये जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ये भी हमारी इंडस्ट्री की ग्रोथ को दर्शाता है। लेकिन दोस्तों जो ये वाला इंडेक्स होता है इसमें केवल भारत की जो टॉप एट इंडस्ट्रीज़ हैं उनको लिया जाता है, समझ गए, केवल टॉप एट इंडस्ट्रीज़ को, जो बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं। इस वजह से जो ये आईआईपी होता है ये थोड़ा सा बड़ा होता है पीएमआई के कंपैरिजन में। पीएमआई थोड़ा छोटा होता है आईआईपी से, ये आपने ध्यान में रखना है।
अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स लाने का इंपॉर्टेंस क्या है, इसकी क्या ज़रूरत है। पहला, इससे हम यहाँ पर अपने इकॉनमी के बारे में काफ़ी सारी जानकारी ले सकते हैं, बिजनेस एक्टिविटीज़ क्या हो रही हैं वो हम जान सकते हैं। दूसरा यहाँ पर क्या हो सकता है कि यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारी डिसीजन मेकिंग में ये हेल्प कर सकता है, ठीक है। स्पेशली यहाँ पर जो हमारी सेंट्रल बैंक है, केंद्र सरकार है, उनको यहाँ पे कोई ब्याज का दर सेट करना है तो उसके लिए यहाँ पर वो डिसीजन लेने के लिए इस परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का ध्यान रख सकते हैं कि भाई मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर किस लेवल पर है, कैसे हमें ब्याज लेना चाहिए, देना चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पर डिसाइड की जाती हैं पीएमआई के बेसिस पे। तो ये पीएमआई का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस हमको नज़र आता है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आता है। अगला article again GS paper number three economy के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक ने इंडिया का साल 2024 का जो ये ग्रोथ है ये 6.3% के आसपास रखा है, ठीक है। अब दोस्तों होता क्या है कि वर्ल्ड बैंक हो गया, कुछ और बड़ी बड़ी एजेंसीज हो गई, ये क्या करती हैं, ये ना हमारे देश की या दूसरे कंट्रीज़ का भी एक प्रिडिक्शन करते हैं, एक अंदाज़ा लगा कर चलते हैं भाई इस साल इस देश की जो अर्थव्यवस्था है इतनी तेज़ी से ग्रो करेगी। ऐसा कुछ यहाँ पर इनका जो प्रोसेस है वो एग्जैक्टली रहता है। तो वर्ल्ड बैंक ने बोला कि साल 2024 के अंदर में जो भारत की ग्रोथ है वो 6.3% तक रहेगी, क्योंकि डिमांड इतनी ज़्यादा है नहीं इंडस्ट्री के अंदर। जबकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का कहना यहाँ पर यह है कि हमारी जो ग्रोथ है वो 6.5% होगी। अब ये ग्रोथ ऊपर नीचे करते रहते हैं, देखो ये डिपेंड करता है कंडीशंस के ऊपर में। देश की इकोनॉमी अगर अच्छी तरीके से रन कर रही है तो यहाँ पर ये जो एजेंसियाँ हैं वो अच्छी रेटिंग देंगी कि भाई आगे भी बढ़िया इकोनॉमी देखने को मिलने वाली है, आगे बढ़िया ग्रोथ होने वाली है। और स्थिति यहाँ पर थोड़ी कमज़ोर होगी तो उसके हिसाब से यहाँ पर ये अपनी रेटिंग को सेट करते हैं। तो क्या ये रेटिंग्स ध्यान रखनी है? बिल्कुल नहीं ध्यान रखनी है। वर्ल्ड बैंक ने 6.3% यहाँ पर बोल दिया है 2024 में ग्रो करेगा, वो आने वाला समय बताएगा। अगर ये आगे सिनेरियो सपोज यहाँ पर इकोनॉमी में कुछ झटके से चेंजेस होते हैं तो उसके बाद यहाँ पर ये फिर से अपना नया डेटा लाएंगे, उसके बाद बोलेंगे नहीं इतने नहीं इतने परसेंट से ग्रो करेगी। तो इनका डेटा हमेशा चेंज होता रहता रहता है। अगेन जैसे मैंने बोला है ये भी एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। तो एग्जाम में क्या पूछा जाएगा? एग्जाम में डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा वर्ल्ड बैंक के बारे में, जो कि वर्ल्ड बैंक एक जीएस पेपर नंबर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बॉडी है। तो वर्ल्ड बैंक क्या है, आओ इस ग्रुप के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स को हम लोग यहाँ पर फॉलो करते हैं। वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो है वॉशिंगटन डीसी के अंदर में दोस्तों, ठीक है। उसके अलावा कुछ और चीज़ें देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पर जो ये ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस है ये हुआ था जुलाई 1944 में। कहाँ पर? ब्रेटन वुड्स नाम की जगह में, यूएसए में। और वो जो कॉन्फ्रेंस, वो पूरी पूरी मीटिंग चली थी ना, उसी दौरान यहाँ पर वर्ल्ड बैंक नाम की बॉडी को बनाया गया। और मैं आपको बता दूँ ये जो वर्ल्ड बैंक है ये बना कैसे। देखो जो ये पूरी मीटिंग चल रही थी 1944 में, उस समय पर दो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस को बनाए गए, दो अंतर्राष्ट्रीय संगठन को बनाए गए। एक का नाम था आईबीआरडी और एक का नाम था आईएमएफ। आईएमएफ जिसको आप जानते भी हो, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। जब दुनिया भर की कंट्रीज़ खतरे में होती हैं, उनका लॉस हो रहा है, इकॉनमी बहुत ज़्यादा डाउन है, तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड उनकी मदद करता है।
ऐसे यहाँ पर I B R D that is International Bank for Reconstruction and Development. तो ये दो बॉडीज़ बनाई गई थी 1944 में ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के दौरान। लेकिन धीरे धीरे यहाँ पर जैसे जैसे कुछ साल बीतते चले गए, ये जो आई बी आर डी है ये ही क्या होता है, वर्ल्ड बैंक में तब्दील हो जाता है, वर्ल्ड बैंक बन जाता है, ठीक है। और आज के समय पर अगर किसी देश को वर्ल्ड बैंक का मेंबर बनना है तो उसको सबसे पहले I am F का मेंबर बनना होगा, उसके बाद वो एग्जैक्टली वर्ल्ड बैंक का मेंबर बन पाएगा। और वर्ल्ड बैंक अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ल्ड बैंक कौन से दो ग्रुप को मिलकर बना है, तो दो ग्रुप ये हैं आई बी आर डी और I D A, that is International Bank for Reconstruction and Development. इनका मेन मकसद है कि भाई जो मिडिल इनकम कंट्रीज़ होती हैं, लो इनकम कंट्रीज़ होती हैं, उनकी सरकारों को सपोर्ट करना। ऐसे यहाँ पर I D A है, that is International Development Association. इनका मेन मकसद है कि जो गरीब देश हैं, पुअरेस्ट कंट्रीज़ हैं, उनको ब्याज फ्री लोन प्रोवाइड करवाना, सीधा उनको लोन दे देना, उनसे कोई ब्याज ना लेना, है ना। तो ओवरऑल यहाँ पर low income countries, poor countries को सपोर्ट करने के लिए ये दो ग्रुप्स बनाए गए हैं। इन दोनों ग्रुप्स को जब आप कंबाइन कर देते हो, मिला देते हो, तो दोनों मिलाकर वर्ल्ड बैंक बनते हैं। तो आपसे अगर पूछा जाएगा दो कौन कौन से ग्रुप्स मिलाकर वर्ल्ड बैंक बनता है, तो ये दो एग्जैक्ट ग्रुप हैं, ठीक है। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल अगेन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नोबेल प्राइज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं। कल हम लोगों ने Nobel prize in medicine discuss किया था, उसको लेकर आज कुछ बेसिक आर्टिकल्स न्यूज़ में आ गए, ठीक है। इस वजह से हम लोग उसको रिपीटली डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि कल ही मैंने आपको बताया है। नोबेल प्राइज़ के बारे में दोस्तों अगर आपने बेसिक इन्फॉर्मेशन जाननी है कि नोबेल प्राइज़ की शुरुआत कैसे हुई, अल्फ्रेड नोबेल कौन थे जिनके नाम पर यहाँ पर नोबेल प्राइज़ दिया गया, नोबेल प्राइज़ कैसे दिया जाता है, किन कैटेगरीज में दिया जाता है, तो प्लीज़ कल वाला वीडियो ओपन करो और सबसे पहले आर्टिकल को देखो। सबसे पहले आर्टिकल में मैंने सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर कर रखी है, तो केवल आपने कल वाला वीडियो देखना है, ज़्यादा कुछ दूर जाना नहीं है। नाउ अब बात करेंगे नोबेल प्राइज़ इन फिजिक्स। तो पहली चीज़ तो वनडे एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से आपने नाम ज़रूर ध्यान रखना है। ये तीनों पर्सनैलिटीज़ हैं जिनको नोबेल प्राइज़ इन फिजिक्स दिया गया है। कल जो हमने डिस्कस किया था वो मेडिसिन की फील्ड में दिया गया था दो अलग अलग लोगों को। यहाँ पे फिजिक्स की कैटेगरी में दिया गया है तीन अलग अलग लोगों को। एक का नाम है पियरे एगोस्टिनी, देन उसके बाद में है फेरेंक क्रॉश, उसके बाद यहाँ क्रूज, उसके बाद यहाँ पर यह है एनी एल व्हीलर। तो ये तीन पर्सन आपको देखने को मिल जाएंगे जिनको नोबेल प्राइज़ 2023 इन फिजिक्स की कैटेगरी में दिया गया है। दोस्तों क्यों दिया गया है, इसके पीछे का रीज़न भी जानना है। 1987 से जो ये डॉक्टर व्हीलर हैं, ठीक है, इन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर काम किया है। ये बेसिकली यहाँ पर क्या कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं एटो सेकेंड लाइट पल्स। तो इसी एटो सेकेंड लाइट पल्स की वजह से यहाँ पर ये जो अवार्ड है वो इनको दिया गया है। देखो कोई भी जो मैटर होता है, कोई भी जहाँ पे पदार्थ है, सामान है, उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो बहुत तेज़ी से मूव कर रहे होते हैं, ठीक है, उनका इंटरेक्शन हो रहा होता है। तो ठीक है, तो वो ही बेसिकली यहाँ पर डील करने के लिए, वही चीज़ें समझने के लिए, है ना, ओवरऑल वर्ल्ड के अंदर में चीज़ों को समझने के लिए, बहुत कम से कम समझ कम से कम समय में समझने के लिए यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो एटो सेकेंड लाइट पल्स है जो है, इसके ऊपर उन्होंने काम किया है। मैं आपको समझाता हूँ एग्जैक्टली होता है क्या। देखो एटो सेकेंड फिजिक्स क्या होती है, उसके पहले आपने समझना होगा कि एग्जैक्टली एटो सेकेंड क्या होता है। यार मैं कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करता हूँ, लेकर आया हुआ हूँ मैं, ठीक है, वो आपको सीधा हेल्प करेगी।
ये आप देख सकते हो, ये सब कुछ डेटा मैंने आपको जो है पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। पहले हम लोग जान लेते हैं एटो सेकेंड होता क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा एक सेकेंड होता है ना, ठीक है, वैसे आप देखोगे कुछ सेकंड मिलाकर यहाँ पर मिनट बना, फिर मिनट से घंटा बना, है ना, ये टाइम देखोगे तो एक atto second equals to zero point zero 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 one point one second. एक एटो सेकेंड के अंदर यहाँ पर zero point zero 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 one second होता है। आप इतने जीरो यहाँ पर देख सकते हो, ऐसा यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो एटो सेकेंड सेकेंड से भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर कम है, जैसे नैनो सेकेंड वगैरह होते हैं उससे ही बहुत ज़्यादा कम समय। तो एटो सेकेंड फिजिक्स क्या है? एटो सेकेंड फिजिक्स जिसके ऊपर उन्होंने काम किया है, यहाँ पे जो साइंटिस्ट है उनका मेन मकसद क्या है कि जो माइन्यूटेस्ट पार्टिकल होते हैं, छोटे से छोटे जो पार्टिकल्स होंगे, बहुत माइन्यूटेस्ट, छोटा से छोटा जो पार्टिकल्स भी अगर हो गया तो उसको बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम समय में यहाँ पर उसको देखना अच्छे से, वो यहाँ पर एटो सेकेंड फिजिक्स आती है। और यहाँ पर इससे कहीं ना कहीं साइंटिस्ट में ये एबिलिटी मिली है, ठीक है। तो एटो सेकेंड क्या होता है, हमारे नैनो सेकेंड का एक वन मिलियन, यानी नैनो सेकेंड से भी छोटा हमारा एटो सेकेंड हो गया। और जो हमारे नोबल लॉरिएट्स हैं उन्होंने क्या हुआ करा है, ये जो एक्सपेरिमेंट है इसको डेवलप किया, उन्होंने यहाँ पर एक अल्ट्रा फास्ट लेज़र पल्स को बनाया, ठीक है, जिसको हम यूज़ कर सकते हैं दुनिया को समझने के लिए, और बहुत ही ज़्यादा माइन्यूट स्केल पर, बहुत ही छोटे लेवल पर। और ये जो पूरा का पूरा एटो सेकेंड फिजिक्स है ये अप्लाई होता है केमिस्ट्री, बायोलॉजी एंड फिजिक्स के ऊपर भी, तीनों चीज़ों के ऊपर भी। तो इसी के डेवलपमेंट के बेसिस पर अगर आप कह सकते हो तो ये यहाँ पर ये जो तीन पर्सनालिटीज़ हैं इनको यहाँ पर ये Nobel prize in physics 2023 provide करवाया गया है, अवार्ड दिया गया है। नोबेल प्राइज़ के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे मैंने बोला ऑलरेडी अगर आपने कवर करनी है तो प्लीज़ कल वाला वीडियो ओपन करो और कल वाले लेक्चर में से उसको पढ़ लो। नाउ इसके साथ में आज सेशन को हम समाप्त करेंगे। वैसे एक आर्टिकल और डिस्कस करना था, ये मैं आपके साथ में यार कल डिस्कस करूँगा, ठीक है। और कल डिस्कस करूँगा मतलब हो जाएगा, तो आप परेशान ना होना। काफ़ी लोग बोलते हैं सर आप डिस्कस नहीं करते हो, मुझे लगता है आप फिर अगले दिन का वीडियो स्किप कर देता हूँ। अगर मैं डिस्कस नहीं करता तो मैं बता देता हूँ कि यार आज नहीं तो कल कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर हो जाता है। वैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर पहले भी हम बात कर चुके हैं, कई आर्टिकल्स आप पढ़ चुके हो, कई एडिटोरियल्स में कवर कर चुका हूँ। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा बहुत बताने वाला था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो बेसिक डिसएडवांटेजेस, क्या क्या चैलेंजेस हैं, भारत को किस तरीके से रेगुलेशन की ज़रूरत है। परेशान ना होना, इसका सारा का सारा डेटा अगर आपने पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पर मैंने प्रोवाइड करवा दिया, आप सीधा यहाँ से पढ़ भी सकते हो, ठीक है। पूरा की पूरी एडिटोरियल की समरी आप पढ़ भी सकते हो। खैर अभी फ़िलहाल ये आर्टिकल मैं आपके साथ में कल डिस्कस कर दूंगा, प्लीज़ आज मैं माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि आज वीडियो यार बहुत ही ज़्यादा लेट हो चुका है। अब यार लेट के पीछे का रीज़न ये नहीं है यहाँ पर कि इसको यहाँ पर तैयार करने में, पहली बात तो देखो उसको तैयार करने में वाकई में समय बहुत लग रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये जो पैटर्न है फिर से मेरे लिए नया हो चुका है, इस वजह से मुझे ये चीज़ें फॉलो करनी पड़ी है। बाकी कल मैंने आप लोगों के कमेंट्स देखे थे, काफ़ी लोगों ने बोला कि सर पीडीएफ ऐसे ही रखो, ये पीडीएफ आसान है पढ़ने में, यहाँ पे सारा का सारा डेटा प्रेजेंट रहता है तो वहाँ से हमको मिल जाता है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग प्लीज़ आज एक बार और चेक करना और देखना यहाँ पर आपको कितनी हेल्प हो रही है, ठीक है। यहाँ से आप सीधा पढ़ भी सकते हो, तो शाम में सोने से पहले एक बार इसको रिवाइज़ कर लेना, आपका जो काम है वो काफ़ी हद तक पॉसिबल हो जाएगा। बाकी अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो, ठीक है, टेंशन ही खत्म करना चाहते हो हर चीज़ की, तो यहाँ पर वो पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। पेड ग्रुप को ज्वाइन करने का अमाउंट भी बहुत मिनिमम है, four nine nine four life time access. आपने केवल हमेशा हमेशा के लिए एक ही बार इन्वेस्टमेंट करना है, कोई दोबारा पैसा देने की आपने ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।